नमस्कार दोस्तों, naval tejas यानी tedbf को लेकर Indian Navy इतनी एक्साइटेड क्यों है? क्या ये राफेल से भी बेहतर है? क्या फाइटर जेट्स के अंदर भी हमारे व्हीकल्स की तरह एयर कंडीशनिंग होती है? अगर पायलट को फाइटर जेट उड़ाते समय टॉयलेट की प्रॉब्लम हो जाए तो इससे कैसे डील किया जाता है? फाइटर जेट पायलट को किस तरह का G-suit पहनना होता है? उनके हेलमेट में क्या-क्या खास फीचर्स होते हैं? ये सारी डिटेल्स जानेंगे इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और मैं स्वागत करता हूं आपका amit updates चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। संदीप यादव जी का सवाल naval tejas यानी tedbf को लेकर है। वो जानना चाहते हैं कि क्या राफेल के कंपैरिजन में tedbf ज्यादा बेहतर रहेगा। अगर tedbf यानी twin engine deck based fighter jet की बात करें तो इसे Indian Navy के लिए तैयार किया जा रहा है। फिलहाल भारत के पास आईएनएस विक्रमादित्य और आईएनएस विक्रांत के रूप में दो एयरक्राफ्ट कैरियर मौजूद हैं और अगर सब ठीक रहा तो जल्दी ही इन दोनों से बड़े आकार के एयरक्राफ्ट कैरियर आईएनएस विशाल को भी बनाया जाएगा। फिलहाल जो एयरक्राफ्ट कैरियर्स हमारे पास हैं उन पर मिग 29 के फाइटर जेट्स ऑपरेट करते हैं। मिग 29 के जेट्स को 2032 से रिटायर करना शुरू कर दिया जाएगा। इनको रिप्लेस करने के लिए ही tedbf को बनाया जा रहा है। इस दो इंजन वाले naval tejas की फर्स्ट फ्लाइट 2025 में हो सकती है और फिर एक्सटेंसिव टेस्टिंग के बाद 2029 या 2030 में इसका सीरियल प्रोडक्शन शुरू हो जाएगा। 2030 तक नेवल फाइटर जेट्स की कमी ना महसूस हो, इसी कारण Indian Navy जल्दी ही 26 फाइटर जेट्स को खरीदने वाली है। इसके लिए फ्रांस के rafale m और America के F A eighteen super hornet block 3 के ट्रायल्स हो चुके हैं। दो इंजन वाले naval tejas यानी tedbf के स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो इसका maximum take off weight 26,000 kilogram रहेगा। इसमें दो जीई के एफ फोर वन फोर इंजन लगाए जा रहे हैं जिनकी टोटल थ्रस्ट 196 किलोन्यूटन है। ये rafale m के दो इंजन की 150 किलोन्यूटन की टोटल थ्रस्ट से कहीं ज्यादा है। tedbf की फेरी रेंज 3700 किलोमीटर तक रहेगी और यह अपने 11 हार्ड पॉइंट्स पर मैक्सिमम 9000 किलोग्राम की मिसाइल्स को कैरी कर सकेगा। कैनार्ड विंग्स और फोल्डेबल डेल्टा विंग्स के डिजाइन वाले tedbf की मैक्सिमम स्पीड 2000 किलोमीटर पर आवर तक रहेगी और यह 60,000 फीट की ऊंचाई तक भी जा सकेगा। इंडियन एयरफोर्स राफेल को ऑपरेट कर रही है और राफेल को अच्छी तरह से एनालाइज करके tedbf को हर लिहाज से राफेल से बेहतर बनाया जा रहा है।
राफेल से ज्यादा पावरफुल इंजन्स होने के कारण tedbf में ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जा सकेगी, यानी इस दो इंजन वाले naval tejas में ज्यादा पावरफुल उत्तम एएसए रडार और ज्यादा कैपेबिलिटी वाले एवियोनिक्स को लगाया जाएगा। इसमें राफेल से ज्यादा पावरफुल जैमर्स लगे होंगे। tedbf के फ्रंटल रेडोम सेक्शन में शार्प एजेस दिए गए हैं। ऐसा फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट्स में किया जाता है ताकि फाइटर जेट का रडार क्रॉस सेक्शन काफी कम हो जाए और दुश्मन के रडार इसे जल्दी ट्रैक ना कर पाएं। यानी tedbf राफेल से ज्यादा स्टेल्थी भी रहेगा। हालांकि फिर भी tedbf एक प्योर फिफ्थ जनरेशन का फाइटर जेट नहीं कहलाएगा, यह 4.5 जनरेशन का ही रहेगा। इसमें fixed upper fuselage fuel tanks लगाए जा रहे हैं जो कन्फॉर्मल फ्यूल टैंक्स की तरह होते हैं, यानी इसे ड्रॉप टैंक्स को लेकर उड़ने की जरूरत भी नहीं रहेगी। साथ ही tedbf में एडवांस्ड सेंसर फ्यूजन और बेहद सिक्योर्ड कम्युनिकेशन सिस्टम लगाया जा रहा है, जिससे इसकी सिचुएशनल अवेयरनेस नेक्स्ट लेवल की रहेगी। भारत अनमैन्ड स्टेल्थी यूएवीज को भी तैयार कर रहा है जो लॉयल विंगमैन की तरह फाइटर जेट के साथ ही ऑपरेट करेंगे। इन यूएवीज को tedbf से ऑपरेट और डायरेक्ट किया जा सकेगा। इसके अलावा tedbf और amca के लिए लेजर बीम वाले सिस्टम्स को भी तैयार किया जा रहा है। मिसाइल्स की बात करें तो tedbf में 110 किलोमीटर रेंज वाली अस्त्रा 1, 160 किलोमीटर रेंज की astra 2 व 300 किलोमीटर रेंज वाली स्वदेशी meteor मिसाइल यानी कि astra 3 भी लगाई जाएगी। इसमें स्वदेशी तौर पर तैयार एंटी रेडिएशन मिसाइल्स के अलावा BrahMos NG supersonic cruise missile भी लगाई जाएगी। tedbf में खासतौर पर अलग-अलग रेंज की बहुत ही कम ऊंचाई पर उड़ने वाली एंटी शिप मिसाइल्स लगाई जाएंगी। दोस्तों, तेजस फाइटर जेट में इजरायली रडार होने के कारण एमबीडीए कंपनी ने इसमें अपनी meteor मिसाइल को इंटीग्रेट करने से मना कर दिया था, लेकिन tedbf में स्वदेशी उत्तम एएसए रडार होने के कारण इसके लिए meteor बीवीआर मिसाइल्स भी खरीदने में कोई समस्या नहीं आएगी। यानी हर लिहाज से tedbf राफेल से ज्यादा कैपेबल फाइटर जेट बनने वाला है और इसीलिए इसको लेकर Indian Navy काफी एक्साइटेड है। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। रेल फैन सुप्रा टीम जी का सवाल है कि क्या फाइटर जेट एयरक्राफ्ट के कॉकपिट में एयर कंडीशनिंग होती है? देखिए, फाइटर जेट का कॉकपिट बहुत ही कम जगह वाला और क्रैम्प्ड एरिया होता है, जहां बैठकर पायलट को बहुत ध्यान से फाइटर जेट को उड़ाना भी है, दुश्मन के एयरबोर्न एसेट्स को ट्रैक करके टारगेट भी करना है। जरूरत पड़ने पर खुद को भी दुश्मन की मिसाइल से बचाने के लिए कई काउंटर मेजर सिस्टम्स और शार्प मैनूवर्स का सहारा लेना होता है। साथ ही फाइटर जेट के ऑनबोर्ड इलेक्ट्रॉनिक्स भी काफी सारी हीट जनरेट करते हैं। फाइटर जेट्स 45 डिग्री सेल्सियस की गर्मी में राजस्थान से भी ऑपरेट करते हैं, वहीं माइनस टेन डिग्री सेल्सियस की सर्दी में लद्दाख से भी ऑपरेट करना है। जैसे जैसे फाइटर जेट ऊंचाई पर पहुंचता है तो यही बेहद गर्म 40 degree Celsius temperature minus fifty degree Celsius की बेहद कोल्ड कंडीशंस में बदल जाता है।
हालाँकि फाइटर जेट्स के पायलट बेहद हेल्दी, फिट और इन हालातों के लिए भी ट्रेंड होते हैं, लेकिन फिर भी ये एक्सट्रीम कंडीशंस कभी भी जानलेवा साबित हो सकती हैं। इसीलिए फाइटर जेट्स में भी एयर कंडीशनिंग सिस्टम लगाया जाता है। हालाँकि ये हमारे घरों और ऑटोमोबाइल्स जैसा नहीं होता है, बल्कि बेहद ही कॉम्प्लेक्स सिस्टम होता है, जिसमें इंजन की कंप्रेस्ड एयर को बहुत कॉम्प्लेक्स सिस्टम के माध्यम से इस्तेमाल करके कॉकपिट के टेम्परेचर को रेगुलेट किया जाता है। कॉकपिट की बात की जा रही है तो कुछ और सवालों को भी जान लेते हैं। अगर पायलट को टॉयलेट की प्रॉब्लम होने लगे और यूरिन पास करना हो तो कैसे करेगा? कई बार पायलट्स को एयर रिफ्यूलिंग की सहायता से कई घंटों तक फाइटर जेट को ऑपरेट करना होता है, तो इसके लिए पायलट्स खास तरह के जिप लॉक पिडल पैक को कैरी करते हैं, जिसमें एक स्पेशल मटेरियल होता है जो काफी मात्रा में यूरिन को जेली शेप में स्टोर कर सकता है। कुछ पायलट्स अडल्ट डायपर्स का भी इस्तेमाल करते हैं। अब बात करते हैं फाइटर जेट पायलट के द्वारा पहने जाने वाले स्पेशल सूट की, तो पायलट्स एक फुल बॉडी flight suit पहनते हैं जो नोमेक्स नाम के एक फैब्रिक से बना होता है। यह फैब्रिक आग की लपटों से भी पायलट का बचाव कर सकता है। यह काफी हल्का और मजबूत भी होता है, साथ ही पायलट के शरीर को गर्म रखता है। इसमें सामने की तरफ बाजू पर व पैरों में पॉकेट्स होती हैं, जिनमें पायलट एक मैप, पेन, पेपर और आवश्यकता के अनुसार एक छोटे हथियार को भी रखता है। दोस्तों, मॉडर्न फाइटर जेट्स बहुत तेजी के साथ एक्सेलरेट करते हैं और ये बहुत कॉम्प्लेक्स मैन्यूवर्स भी कर सकते हैं। इनसे पायलट के ऊपर काफी ज्यादा जी फोर्स लगती है। जी फोर्स यानी pilot acceleration due to gravity के कारण काफी दबाव महसूस करते हैं। पायलट्स को 9G तक के मैन्यूवर्स भी करने पड़ते हैं। इस दौरान पायलट का शरीर 9 टाइम्स हेवियर फील होता है और सारा ब्लड तेजी से पैरों की तरफ जाने लगता है। इससे ब्रेन में ब्लड नहीं पहुंच पाता है। इसका नतीजा यह होता है कि पायलट ब्लैकआउट एक्सपीरियंस करता है और बेहोश हो जाता है, अनकॉन्शियस हो जाता है। ऐसे हालातों में अक्सर फाइटर जेट क्रैश हो जाते हैं और पायलट को भी अपनी जान गंवानी पड़ती है। ऐसा होने से रोकने के लिए पायलट्स खास तरह का जी सूट अपने flight suit के ऊपर पहनते हैं। जी सूट में लगे gravity sensitive valve sharp manoeuvres और तेज एक्सीलरेशन के समय जी सूट में एयर प्रेशर से पेट और पैरों पर दबाव डालकर सारे ब्लड को पैरों में जाने से रोकता है। इसी की सहायता से पायलट ज्यादा जी फोर्स को बर्दाश्त कर पाते हैं। बात करें पायलट के स्पेशल हेलमेट की, तो यह लाइट वेट लेकिन बेहद मजबूत होता है, जो पायलट को हेड इंजरी नहीं होने देता है। इसका वाइजर तेज सनलाइट और लेजर बीम से पायलट को बचाता है। इसमें नॉइस कैंसिलेशन के साथ हेडफोन और माइक्रोफोन लगे होते हैं, जिससे पायलट दूसरे पायलट्स और ग्राउंड स्टेशंस के साथ कम्युनिकेट कर पाता है।
इसमें इंटीग्रेटेड ऑक्सीजन मास्क भी होता है। लगातार ऑक्सीजन की सप्लाई के लिए ऑक्सीजन सिलेंडर्स इस्तेमाल किए जाते हैं या ऑनबोर्ड ऑक्सीजन जनरेटर सिस्टम का इस्तेमाल होता है। मॉडर्न fighter jets में हेलमेट माउंटेड डिस्प्ले भी होता है, जिससे पायलट को सभी जरूरी इंफॉर्मेशंस अपने वाइजर में ही दिख जाती हैं। इसकी सहायता से पायलट ज्यादा आसानी के साथ दुश्मन के एयर एसेट्स को ट्रैक कर पाता है और फाइटर जेट को दुश्मन के एयर एसेट्स की तरफ मोड़े बिना ही मिसाइल्स लॉन्च कर सकता है। दोस्तों, ये थे आपके कुछ सवाल जिनके सटीक फैक्ट बेस्ड जवाब तलाशने के लिए मैंने जितना हो सका उतनी रिसर्च की। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।